Hello everyone, this is Anurag Baghel and welcome to Magnet Brains. और mini Jankari series में मेरे बच्चों आपका स्वागत है। आज मैं आपको क्या बताने वाला हूं कि जो भी डेंजर साइन होते हैं या खतरे के निशान होते हैं, आपने देखे होंगे वो लाल कलर के बनाए जाते हैं। सर ऐसा क्यों होता है? मान लीजिए आप किसी सफर पे जा रहे हैं, बहुत कोहरा है, बहुत धुंध है, ठीक है, बहुत कोहरा है, बहुत धुंध है, लेकिन लिखा हुआ है, आप गाड़ी से जा रहे हैं, आपको लिखा दिखेगा आगे अंधा मोड़ है, या आप कहीं गए जहां लिखा है डेंजर, आपको डेंजर साइन लाल रंग का दूर से ही दिखाई दे जाएगा। हम लाल कलर का ही यूज डेंजर साइन को बनाने में क्यों करते हैं, इसके पीछे कौन सी Chemistry छुपी हुई है सर, इसे आप समझाइए, इसे आप समझाइए। आप Chemistry के हो, आपने कहीं Chemistry पढ़ी हो या ना पढ़ी हो, ये चीज आपको मैं एकदम सिंपलेस्ट तरीके से बताऊंगा कि डेंजर साइन या खतरे के निशान लाल रंग के क्यों बनाए जाते हैं। मेरे बच्चों आपने इंद्रधनुष तो देखा ही होगा, इंद्रधनुष के सात रंग होते हैं। कितने रंग होते हैं? सात रंग होते हैं। कौन कौन से? Violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. VIBGYOR. अरे भैया हिंदी वाले हो तो वो भी सुन लो। बैजानी हपी नाला, बैजानी हपी नाला, बैगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। ये इंद्रधनुष के सात रंग होते हैं। सात रंगों के बारे में सभी लोग वाकिफ होंगे, लेकिन इसमें से जो लाल कलर है, लाल कलर है, लाल या red color, इसी का यूज अपन कर रहे हैं किसके लिए? डेंजर साइन के लिए। समझ रहे हैं क्यों? क्योंकि जो लाल कलर होता है या red color होता है, इसकी जो वेवलेंथ है या तरंग दैर्घ्य, तरंग दैर्घ्य, तरंग दैर्घ्य क्या है समझ आ जाएगा, या वेवलेंथ है, ये सबसे ज्यादा होती है, सबसे ज्यादा होती है, सबसे ज्यादा होती है इन सारे कलर में। और अगर इसकी वेवलेंथ ज्यादा है या तरंग दैर्घ्य ज्यादा है, क्या है तरंग दैर्घ्य? अरे भैया कोई वेव या तरंग जा रही है, कोई वेव या तरंग जा रही है, अब ध्यान देना, इतना समझ लेना, ये दो कंसेक्यूटिव क्रेस्ट हैं और ये दो ट्रफ हैं, इनके बीच की दूरी क्या कहलाती है मेरे बच्चों? आपकी तरंग दैर्घ्य या वेवलेंथ कहलाती है। अब अगर इसकी वेवलेंथ ज्यादा है मेरे बच्चों, मान लीजिए कोहरा है और ये धुंध है, ये डेंजर साइन बना हुआ है आपके पास, यहां लिखा हुआ है डेंजर, ठीक है, आप यहां से आ रहे हैं, ठीक है, अब इसकी वेवलेंथ ज्यादा है, अगर इसकी वेवलेंथ ज्यादा होती है तो इसकी scattering कम होती है, फैलता कम है, ये फैलता कम है यार, तरंग दैर्घ्य ज्यादा होने और वेवलेंथ ज्यादा होने की वजह से फैलता कम है, सीधे ऑब्जर्वर की आंखों में दिखाई देगा दूर से ही, और वेवलेंथ तो ज्यादा है ही है और फैल कम रहा है, तो धुंध हो या कोहरा हो, धुंध हो या कोहरा हो, ये आपको दूर से ही दिखाई दे जाएगा, ठीक है। जैसे आपने स्ट्रीट लाइट देखी होगी, स्ट्रीट लाइट में red color होता है। अगर आपको पता है कि भैया नहीं यार आगे सिग्नल लाल है, आगे सिग्नल लाल है, लाल रंग की बताइए तरंग दैर्घ्य ज्यादा है या वेवलेंथ ज्यादा है, scattering कम है, दूर से ही आपको दिखाएगा कि भैया red color है, रुक जाओ थोड़ा आराम से चल लो, फिर पता ही है कि थोड़ी देर रुकना पड़ेगा। इसलिए red color को अपन चूज करते हैं किसके लिए मेरे बच्चों? डेंजर साइन बनाने के लिए। I hope ये छोटी सी जानकारी आपको बहुत समझ आई होगी, ठीक है। आप लोग प्लीज इस वीडियो को शेयर और सब्सक्राइब करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में बताएं कि ये जानकारी आपको कैसी लगी। Thank you so much.